सो, अगर आपको PUBG खेलने के लिए एक बेस्ट डिवाइस की तलाश है तो मुझे नहीं लगता कि आईपैड से बेहतर आपको कोई भी डिवाइस मिल सकता है PUBG खेलने के लिए और गेमिंग के लिए मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास है अभी iPad 7 Gen 2019 model और इसकी प्राइसिंग अभी अप्रोक्सीमेट थर्टी थाउजेंड रुपीज़ है। और इसका एक छोटा भाई भी है जो कि है iPad 6 Gen 2018 model और इसकी प्राइसिंग अभी approximate twenty six thousand five hundred rupees है। और, और एक मॉडल है जो कि iPad mini 5 और वो इन दोनों आईपैड से ज़्यादा पावरफुल भी है और ज़्यादा कॉस्टलियर भी है और उसकी प्राइसिंग अभी अप्रोक्सीमेट थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। तो अगर आप भी कंफ्यूज्ड है कि इन तीनों आईपैड में से, बजट आईपैड में से आपको कौन सा आईपैड ख़रीदना चाहिए PUBG और गेमिंग के लिए, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। मैं आपकी जो सारी कन्फ्यूजन है वो इस वीडियो के अंदर दूर करूँगा। तो शुरू करते हैं। और सबसे पहली बात जो मैं आप सबको बोलना चाहूँगा कि iPad 6 Gen जो है, जो 2018 वाला मॉडल है, उसको तो आप इग्नोर ही कीजिए। और इस वीडियो के अंदर मैंने इसको इसलिए इंक्लूड किया ताकि आप सबके मन में कोई डाउट ना रहे उस आईपैड के मॉडल को लेके। तो यहाँ पे मैंने जब इस iPad 7 Gen 2019 model को परचेस करने का डिसीजन लिया, उससे पहले मैंने एक्चुअली 2018 वाला जो सिक्स जनरेशन वाला आईपैड का मॉडल है उसको ख़रीदने का डिसीजन लिया था। लेकिन जब मैंने वो डिसीजन अपने कम्युनिटी पोस्ट में पोस्ट किया और व्हाट्सएप में भी शेयर किया था, तो बहुत सारे लोगों ने, मतलब कि 98 टू 99% लोगों ने यही कमेंट और रिप्लाई दिया कि वो वाला आईपैड का मॉडल अब मत परचेस कीजिए, उसके अंदर हीटिंग इश्यूज़ है, फ्रेम ड्रॉप्स है और ख़रीदने के बाद एक हफ़्ता अच्छा चलेगा, उसके बाद वो पूरा ही बेकार परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करेगा। शायद ये मार्केटिंग कुछ स्ट्रेटेजीज़ है एप्पल का, तो मुझे नहीं पता, लेकिन फिर भी जो लेटेस्ट मॉडल है उसको परचेस करना एक सही डिसीजन होगा आज के तारीख में, और स्पेशली एप्पल के साथ पंगा ना लेना ही बेहतर है। और आप सबका ये कन्फ्यूजन होगा, और जी हाँ, मेरा भी ये कन्फ्यूजन था कि iPad 6 Gen और iPad 7 Gen के अंदर तो सेम प्रोसेसर है, ए टेन फ्यूजन चिप और ऑलमोस्ट सिमिलर स्पेसिफिकेशन है सब कुछ, तो क्यों भाई हम सिक्स जेन को छोड़ के सेवन जेन को परचेस करें। तो यही एक रीज़न है सिक्स जेन को इग्नोर करने का कि एप्पल ने कुछ तो बैकग्राउंड में टास्क किया है जिसके थ्रू जो सिक्स जेन है वो स्लो हो गया है और उसका परफॉर्मेंस बहुत ही नीचे आ चुका है। और सेवन जेन का परफॉर्मेंस अभी मैं तीन चार महीने के ऊपर यूज़ कर रहा हूँ और मुझे तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस मिल रहा है। तो ये बात सबसे पहला पॉइंट था जो कि मैंने आप सबकी इस वीडियो के अंदर क्लियर कर दिया। और उसके बाद और एक चीज़ जो कि इम्पोर्टेंट है, मैं आप सबको बोलना चाहूँगा, बेसिक सा पॉइंट है कि आपको अपना आईपैड चूज़ करने के टाइम पे आपका बजट देख के ही चूज़ करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सिंपल सी लॉजिक है कि अगर आपके पास तीस हज़ार के ऊपर बजट है ही नहीं आप मतलब कुछ भी करके तीस हज़ार रुपीज़ से ऊपर स्पेंड कर ही नहीं पाएंगे, तो क्यों आईपैड मिनी के तरफ देखना, आपको आईपैड सेवन जेन ही परचेस करना चाहिए। और अगर आपका budget twenty six thousand, twenty seven thousand rupees है, यानी कि सिक्स जेन का बजट है, तो भाई कुछ देर वेट कीजिए, लेकिन फिर भी उसको परचेस मत कीजिए, सेवन जेन को परचेस कीजिए, आपके लिए बेस्ट होगा। ओके, सो ये कुछ इंपॉर्टेंट और बेसिक पॉइंट्स थी। अभी मैं टेक्निकल कुछ पॉइंट्स में आता हूँ। जी हाँ, अभी तक टेक्निकल पॉइंट्स की ही बात कर रहा था, लेकिन फिर भी थोड़ा और डिटेल में जाते हैं। पबजी और गेमिंग परफॉर्मेंस के लिए जो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होता है एक डिवाइस के अंदर, वो होता है बैटरी, परफॉर्मेंस और हीट मैनेजमेंट। तो इन तीन चीज़ों की अगर हम बात करें तो अभी कंपेयर करते हैं सेवन जेन और iPad mini 5 को। तो iPad mini 5 की अगर हम बात करें तो वो ऑब्वियसली ज़्यादा पावरफुल है। मैं स्ट्रेट एंड सिंपल बोल देना चाहता हूँ, क्योंकि उसके अंदर एप्पल का ए ट्वेल्व फ्यूशन चिप है और वो लाख गुना ज़्यादा है, लाख गुना तो नहीं लेकिन बहुत गुना ज़्यादा है इस ए टेन फ्यूशन चिप के मुकाबले in case of performance, heat management और सब कुछ। और जो iPad mini 5 है उसके अंदर जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो भी बेहतर है सेवन जेन से, क्योंकि उसका डिस्प्ले फुल्ली लैमिनेटेड है, आईपीएस है, और इसका जो डिस्प्ले है वो लैमिनेटेड नहीं है। तो डिस्प्ले और जो बाहर का जो ग्लास है उसके बीच में आपको एक गैप देखने को मिल जाएगा, जो कि अगर आप गौर से देखें तो आपको नोटिस में हो जाएगा, अगर दोनों को साइड बाय साइड रख के अगर आप नोटिस करें तो। तो यहाँ पे इन दोनों में से आपको कौन सा ख़रीदना इंपॉर्टेंट मतलब सही रहेगा। तो जैसा कि मैंने आप सबको बोला कि बैटरी परफॉर्मेंस और हीट मैनेजमेंट, तो मैंने तो iPad mini 5 को यूज़ नहीं किया, लेकिन उसका बहुत सारा रिव्यूज़ देखा हूँ और सोच समझ के मैंने इस सेवन जेन को परचेज़ किया। तो अगर यहाँ पे five thousand rupees price gap की बात करें तो iPad mini 5 के अंदर जी हाँ फाइव थाउजेंड रुपीज़ जस्टिफाई करता है in case of display, in case of performance. लेकिन अगर हम बैटरी बैकअप की बात करें तो ऑलमोस्ट सेम होगा, क्योंकि आईपैड सेवन जेन और iPad mini 5 के अंदर बैटरी परफॉर्मेंस में उतना ज़्यादा कुछ फ़र्क आपको देखने को मिलेगा नहीं। इस आईपैड के अंदर जो कि मैं अभी यूज़ करूँ सेवन जेन, इसके अंदर भी मुझे बहुत ही अच्छा बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। मैं अगर पबजी खेलता हूँ तो कंटिन्यूअसली आराम से तो छः घंटे, साढ़े पाँच घंटे, छः घंटे तो खेल ही लेता हूँ और मुझे कोई भी दिक्कत होता नहीं है। और एक चीज़ है कि iPad mini 5 जो है वो इस आईपैड सेवन जेन से ज़्यादा कंफर्टेबल होगा, क्योंकि ये जो आईपैड है वो टेन पॉइंट टू इंच का है और इसका बॉडी भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। आप देख ही सकते हैं कि कितना बड़ा इसका साइज़ है। और अगर हम बात करें iPad mini 5 की, वो थोड़ा छोटा है और ये उसका एक एडवांटेज है, क्योंकि आप हाथ में लेके जब उसको खेलेंगे, पबजी गेमिंग वगैरह करेंगे तो आपको कंफर्टेबल होगा और हाथ में आप आराम से इसको ईजीली एक्सेस कर पाएंगे। और ये भाई इतना बड़ा है कि मुझे कभी-कभी तो अगर मैं ढाई तीन घंटे के ऊपर खेलता हूँ तो मैं ये जो मेरा मिडल फिंगर है वो दर्द करने लगता है और आप समझ ही सकते हैं कि अनकंफर्टेबल हो जाता है इतना बड़ा एक आईपैड के अंदर लॉन्ग आवर्स के लिए अगर हम गेमिंग करते हैं तो। जहाँ तक बात है हीट मैनेजमेंट की, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इस टॉपिक के अंदर मतलब कि हीट मैनेजमेंट के अंदर मैं बोलूँगा कि एप्पल जो है वो किसी भी डिवाइस के अंदर कॉम्प्रोमाइज़ करता नहीं है। और सेवन जेन भी अगर आप परचेस करेंगे तो आराम से अगर आप चार पाँच घंटे भी गेमिंग करेंगे तो हीटिंग बिल्कुल भी होता नहीं है। तो मैं इतना डिटेल में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप सब लोग गेमिंग के लिए जेन्युइनली इस आईपैड को ख़रीदने के बारे में सोच रहे होंगे और मैं चाहता हूँ कि आप सबका जो सारा डाउट होगा वो सब कुछ क्लियर हो जाए। तो कंफर्ट, डिस्प्ले क्वालिटी और परफॉर्मेंस, इन तीन चीज़ों के लिए आपको iPad mini 5 परचेस करना मैं रिकमेंड करूंगा फाइव थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा पे करके। तो अगर आपके पास बजट है तो डेफिनेटली आप वो खरीदिए, और अगर आपके पास ज़्यादा बजट नहीं है, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ ही हार्डली होता है, तो आप IPad 7th GEN को परचेस कीजिए। सो बस दोस्तों, बहुत सारा बातचीत हमने कर लिया। आई होप कि आपका जो सारा डाउट था आईपैड्स को लेके, बजट आईपैड्स को लेके, वो क्लियर हो चुका होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और इन्फॉर्मेटिव लगा तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ जो लोग PUBG खेलते हैं और एक नया डिवाइस परचेस करने के लिए प्लान कर रहे हैं। और होपफुली आप सब्सक्राइब और लाइक शेयर तो करते ही जाएंगे। So thank you for watching this video guys and see you in my next video definitely.